Hello everyone, my name is Meet. आप देख रहे हैं technical government job all over India YouTube channel. आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। गूगल की तरफ से फाइनली नोटिफिकेशन आ चुका है। दो टाइप की अलग अलग वैकेंसीज आई हुई है। ब्रीफ में डिस्कस करेंगे दोनों का वन बाय वन। पहले मैं आपको फर्स्ट पोस्ट का बताऊंगी क्या क्या एलिजिबिलिटी है, क्या आपकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी रहने वाली है और कौन-कौन एलिजिबल है। उसके बाद हम सेम इसी तरह से सेकंड पोस्ट का डिस्कस करेंगे, किस तरह अप्लाई करना है वो भी आपको स्टार्टिंग में ही बता दूंगी ताकि आपको कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। सो वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखना। अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुंच जाए ऑफिशियल नोटिफिकेशन पीडीएफ के साथ, तो सोचिए मत, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लेना, because मैं हर एक अपडेट आपके लिए लेकर आती ही रहती हूँ हर एक क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंगली। सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। तो चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए डायरेक्टली बात करेंगे गूगल की तरफ से आई हुई वैकेंसीज के बारे में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपका एक लाइक बहुत मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। बात करें हम गूगल की आई हुई वैकेंसीज के बारे में, जिसमें आपका कोई फ़ी आपको पे नहीं करनी है, कोई आपका एग्जाम इसमें नहीं होने वाला। डायरेक्ट ये रिक्रूटमेंट आई हुई है, मेल एंड फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इंडिया में किसी भी सिटी या स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, आप इन वैकेंसीज के लिए एलिजिबल है और अप्लाई कर सकते हैं। और इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है हमारी ऑफिशियल साइट को आप गूगल पे टाइप कीजिए W W W dot Cloree dot com, C L O R double E dot com type करेंगे, आपको फर्स्ट नंबर पे साइट मिल जाएगी। वहाँ विजिट करके इसके अलावा जो वैकेंसीज आई है उसकी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। अभी हम बात करें गूगल की आई हुई वैकेंसीज के बारे में, जिसमें आपकी सैलरी भी बहुत बढ़िया रहने वाली है। फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ आपकी सैलरी रहने वाली है, इससे अबव ही होगी। और इसमें फ्रेशर्स एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं। मेल है फीमेल है दोनों एलिजिबल हैं, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ इसमें अप्लाई किस तरह से करना है। जैसे मैंने आपको बताया दो टाइप की वैकेंसीज हैं, दोनों का वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पहली पोस्ट का, उसकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहने वाली है, कौन-कौन एलिजिबल है और किस तरह आपको अप्लाई करना है वो तो मैं आपको अभी बता ही रही हूँ। उसके बाद हम सेकंड पोस्ट का डिस्कस करेंगे। सबसे पहले थोड़ा शॉर्ट में आपको बताती हूँ अप्लाई किस तरह से करना है, ताकि आपको बाद में कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको Google Recruitment का लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद लास्ट में आपको मिल जाते हैं रिक्वायर्ड लिंक। रिक्वायर्ड लिंक में दो अलग-अलग पोस्ट है, किसी पे भी आप क्लिक करेंगे दोनों के लिए एप्लीकेशन प्रोसीजर सबमिट का जो प्रोसीजर है बिल्कुल ही सेम है। तो उसके बाद एक नया इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा जब आप अप्लाई now पे क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह का। इस पे आप जब क्लिक करेंगे आपको फर्स्ट जो ऑप्शन मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको अपना रिज्यूम अपलोड करना है। फर्स्ट वाली ऑप्शन में सिलेक्ट करके आपको अपना यहाँ पे सिंपली रिज्यूम अपलोड करना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल्स में आप फर्स्ट ऑप्शन देख पा रहे हैं, आपका लीगल नेम क्या है, मतलब डॉक्यूमेंटेड जो आपका एग्जैक्ट नेम है वो आपको यहाँ मेंशन करना है। उसके बाद सेकंड जो ऑप्शन है आप देख पा रहे हैं एड्रेस की, आपको अपना कंप्लीट एड्रेस यहाँ मेंशन करना है।
उसके बाद कंट्री या फिर रीजन, कंट्री में आप इंडिया सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद सिटी कौन सी है, किस सिटी से आप बिलोंग करते हैं, और उसके बाद ऑप्शन है स्टेट सेलेक्ट करने के, किस स्टेट से आप बिलोंग करते हैं। देन आपको अपना पोस्टल कोड यहाँ पर मेंशन करना है। उसके बाद आपको ईमेल आईडी मेंशन करनी है, प्राइमरी कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन करना है। अगर अनदर कॉन्टैक्ट नंबर भी आप देना चाहते हैं आप यहाँ मेंशन कर सकते हैं, बिकॉज जो नेक्स्ट कम्युनिकेशन है वो आपकी कॉल के थ्रू और ईमेल के थ्रू ही होगी, तो वही आपको यहाँ मेंशन करना है जो आपका ट्वेंटी फोर बाई सेवन अवेलेबल हो। उसके बाद यहाँ पे आपको सिंपली सबमिट कर देना है अपना क्वालिफिकेशन आपकी क्या है, कहाँ से आपने पास आउट की है, कितने आपके परसेंटेज थी, ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको फिल करके एक और ऑप्शन आपको मिल जाती है कि क्या आप फर्स्ट टाइम इस जॉब के लिए अप्लाई करें, तो अगर आप फर्स्ट टाइम कर रहे हैं तो आप येस कीजिए, अगर फर्स्ट टाइम नहीं कर रहे तो आप नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप कहीं पे वर्किंग है आप वो डिटेल्स यहाँ मेंशन कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं। आप फ्रेशर है, आप एम्प्लॉयर नेम तो दे नहीं सकते, तो आप सिंपली यहाँ पे लास्ट में जाकर आपको फिर सबमिट कर देना है, जो आपका सक्सेसफुली इसमें सबमिट हो जाएगा। अब हम बात करते हैं पोस्ट वाइज क्या क्या एलिजिबिलिटी।
फ्रेशर्स कैंडिडेट के काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं कि हम अपने लिए जॉब कैसे फाइंड करें। एक्चुअल में फ्रेशर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है जॉब फाइंड करना, मीन्स उन, उनके लिए एक टास्क बन जाता है और ऐसे में ऑनलाइन हायरिंग प्लेटफॉर्म भी ज़्यादा हेल्प नहीं करते। लेकिन अगर आप स्टार्टअप के साथ ग्रो करना चाहते हैं तो आप वहाँ पर कर सकते हैं। बॉटम से मशीन गन के मेथड से जॉब अप्लाई करने से काम भी नहीं बनता। आप कई जॉब के लिए इंटरेस्टेड भी नहीं होते, लेकिन आपको उसके लिए अप्लाई करना होता है। इन सब मेथड को स्किप करके बिना डीमोटिवेटेड हुए आप एक और नए तरीके से अपनी जॉब फाइंड कर सकते हैं। उसके बारे में मैं आपको बता रही हूँ, जो कि एक नया प्लेटफॉर्म है, री लेवल है, अनअकैडमी के द्वारा लॉन्च किया गया है। यहाँ पर बिल्कुल फ्री में आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, फ्री में आपको यहाँ पर जॉब मिलती है। अब बात आती है इसके लिए अप्लाई किस तरीके से करना है। डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इसका लिंक प्रोवाइड कर दिया है, वहाँ पर आपको क्लिक करना है। रीलेवल की तरफ से काफ़ी अलग अलग कंपनीज है जिसमें आपकी इसमें हायरिंग हो रही है, जैसे कि अपग्रेड है, अलग अलग कंपनीज है, आप देख भी पा रहे हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पर मेंशन करके आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना एक स्लॉट बुक करना है। स्लॉट बुक का मतलब ये है कि आपको यहाँ पे एक छोटा सा आपका एक टेस्ट होगा, उसके उस टेस्ट के जो स्कोर होंगे उसके बेसिस पे इसमें आपको सामने से कंपनीज अप्रोच करेंगी, अलग-अलग कंपनीज जो आप देख भी पा रहे हैं, जिसमें अगर पैकेज की बात करें 4 लाख से 20 लाख तक आपका इसमें पैकेज है। बिल्कुल फ्री में रजिस्टर करना है, इसमें कोई एज की बाउंडेशन भी नहीं है, आप किसी भी क्वालिफिकेशन बैकग्राउंड से आते हैं आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको इसका लिंक दे दिया है, क्लिक करके उसके लिए इन्फॉर्मेशन लेकर आप ज़रूर से रजिस्टर कर लेना।
है। सबसे पहले जो पोस्ट आउट हुई है वो आउट हुई है सॉफ्टवेयर इंजीनियर की। अब आपको नाम से लग रहा होगा इसमें कोई टेक्निकल क्वालिफिकेशन मांगी गई है, बिल्कुल भी नहीं। इसमें एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में की है, आर्ट्स, साइंस, कॉमर्स, कोई भी कैंडिडेट यहाँ अप्लाई कर सकता है, मेल है फीमेल है दोनों एलिजिबल है। एग्जाम कोई नहीं होगा, फ़ी कोई आपको पे नहीं करनी है, डायरेक्ट आपकी इसमें इंटरव्यू होने वाली है। कोरोना पेंडेमिक के कारण आपकी इंटरव्यू ऑनलाइन भी इसमें हो सकती है। जो भी प्रोसीजर रहेगा वो आपको इन्फॉर्म किया ही जाएगा। और जैसे मैंने आपको स्टेप बताए हैं उसी स्टेप को फॉलो करते हुए आपको इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई करना है। एज क्राइटेरिया की अगर मैं बात करूँ, कोई यहाँ पे इन्होंने लिमिट मेंशन नहीं की है, कोई भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। कोई भी कैंडिडेट का मतलब ये भी नहीं है कि अंडर 18 अप्लाई कर सकता है। वैसे भी जो ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं उनकी मिनिमम एज 20 या 21 तो होती ही है, वो अप्लाई कर सकते हैं इन वैकेंसीज के लिए। इसके अलावा इसके लिए अगर आपको सी प्लस या सी प्लस प्लस की नॉलेज है तो आपको प्रेफरेंस दी जा सकती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं जॉब क्या है ये। तो गूगल के जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर है नेक्स्ट लेवल पर एडवांस सॉफ्टवेयर बनाते हैं ताकि जो गूगल के यूजर्स है उनका एक्सपीरियंस और भी अच्छा हो सके। ये जॉब के बारे में मैंने आपको बताया। अब हम बात करते हैं इसमें आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या रहने वाली है। वैसे तो आपको कंप्लीट ट्रेनिंग इसमें दी जाती है और ड्यूरिंग ट्रेनिंग भी आपको यहाँ पे पे किया जाता है। ऐसा नहीं है कि आपको ट्रेनिंग में कुछ पे नहीं किया जाता, सैलरी आपको पे की जाती है, तो घबराने की बात नहीं है। इसके अलावा अब हम रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात कर रहे हैं जिसमें फर्स्ट जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है गूगल के जो प्रोडक्ट्स है उनको इम्प्रूव करना। इसके अलावा अलग अलग प्रोजेक्ट में वर्क करना जिसमें कि natural language processing, artificial intelligence, data compression, machine learning, search engine technology है। इसके अलावा जो भी प्रॉब्लम या इश्यूज आते हैं उनको आपको अपने स्किल्स से या मैं बोलूँ आपको अपने तरीके से रिजॉल्व भी करना है। और जो फर्स्ट पोस्ट आउट हुई है इसमें इन्होंने ये भी मेंशन किया हुआ है कोविड नाइन्टीन के चलते अगर कोई कैंडिडेट अपनी सिटी से नहीं आ सकते हैं या वर्क नहीं कर सकते हैं तो उनको प्रेफरेंस नहीं दी जाएगी, बाद में हो सकता है कि उनको प्रेफरेंस दी जाए। फिलहाल के लिए जो पहली पोस्ट की अभी हम बात करें दोनों के लिए एलिजिबिलिटी बिल्कुल डिफरेंट है, लोकेशन जॉब की बिल्कुल डिफरेंट है। अभी हम फर्स्ट पोस्ट की बात करें, इसमें जो लोकेशन है बैंगलोर, हैदराबाद, तेलंगाना, कर्नाटका है फर्स्ट वाली पोस्ट के लिए। जो सेकंड वाली पोस्ट है उसमें आगे मैं आपको बता ही रही हूँ। और इसमें इन्होंने ये भी मेंशन किया है एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर एप्लीकेशन ज़्यादा रिसीव होती हैं, सपोज that higher qualification वाले कैंडिडेट जैसे मास्टर्स डिग्री जिन्होंने की हुई है या पीएचडी की हुई है, उनको फर्स्ट फर्स्ट जो प्रेफरेंस है वो दी जाएगी। ऐसा नहीं है कि ग्रेजुएशन वालों को नहीं दी जाएगी, बिल्कुल दी जाएगी। ये इन्होंने वैसे ही मेंशन किया है अगर मास्टर डिग्री वाले अप्लाई करते हैं तो उनको फर्स्ट प्रेफरेंस इसमें दी जा सकती है। अब हम बात करते हैं सेकेंड पोस्ट की। सेकंड जो पोस्ट इन्होंने आउट की है वो है एसोसिएट प्रोडक्ट मार्केटिंग मैनेजर की पोस्ट है। इसमें भी एनी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बताती हूँ इसमें आपका वर्क क्या रहने वाला है मेनली। तो इसमें आपको मार्केटिंग डिपार्टमेंट के साथ बॉन्डिंग बनानी है, बॉन्डिंग बनाकर ही आप अपना काम कर पाओगे। इसके अलावा उनको बिजनेस एनालिसिस के रिगार्डिंग आपको सपोर्ट प्रोवाइड करना है, जैसे कि मार्केटिंग एंड प्रायोरिटी एरिया से रिलेटेड। और इसमें पोस्ट के लिए आपके यहाँ पे कम्युनिकेशन स्किल्स स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, चाहे रिटर्न की बात हो चाहे वर्बल की बात हो।
अगर आपके है आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको इस पोस्ट के लिए जो हम बात कर रहे हैं, इसमें आपको एक्सपीरियंस है टेक्निकल मार्केटिंग का, ब्रांड मैनेजमेंट का, स्ट्रेटेजी कंसल्टिंग का, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि जो सेकंड वाली पोस्ट है इसके लिए इन्होंने सेकंड, सेकंड वाली पोस्ट के लिए दो से तीन ईयर्स का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। अगर आपको है आप अप्लाई कर सकते हैं। और इसके लिए जो उन्होंने लोकेशन अभी के लिए मेंशन की है, बाद में हर कोई अप्लाई कर पाएगा, आपको लोकेशन उसके अकॉर्डिंगली मिल जाएगी। बट फिलहाल के लिए जो इन्होंने लोकेशन मेंशन की है वो है गुरुग्राम, हरियाणा, बैंगलोर, कर्नाटक, मुंबई, महाराष्ट्र। अगर आप इंटरेस्टेड है आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप किसी अदर सिटी से भी बिलोंग करते हैं, अगर आप यहाँ पे जाकर वर्क कर सकते हैं तो डेफिनेटली आप अप्लाई करना। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बाकी इसके अलावा काफ़ी सारे डिपार्टमेंट की वैकेंसीज आ चुकी हैं, जैसे बीएसएनएल का एक और नोटिफिकेशन आया है, मैंने चैनल पे वीडियो अपलोड की है, आई होप आपने देख ली होगी। अगर किसी रीज़न से आपने नहीं देखी है, कम्युनिटी टैब में आपको लिंक मिल जाएगा, ज़रूर से जाकर चेक कर लेना। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप तक टाइमली पहुँच जाए। तो चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching.